आप देख रहे हैं Octet V F X. आज मेरा ये सेकेंड क्लास है adobe photoshop का, और मैं इसमें आपको कुछ टूल्स बताने वाला हूँ और इसके साथ इसका यूज करके भी बताऊंगा। आप देखते रहिए। आइए चलते हैं। तो ये पहला टूल है, ठीक है, मूव टूल। मूव टूल का यूज क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से न्यू लेयर लिए और कुछ मैं क्रिएट करता हूँ, अभी बता दूंगा, ठीक है। मूव टूल का यूज तो rectangle mask tool, elliptical mask tool, इस टूल का यूज हम क्यों करते हैं पिछली क्लास में बताया था और इसमें भी बता देता हूँ आपको। इस टूल का यूज कहीं कोई शेप बनाना हो या कोई मॉडल तैयार करना हो, मतलब नॉर्मली, या किसी चीज़ को सिलेक्शन करना हो तो इसका यूज करते हैं, ठीक है। जैसे इसको मैंने आल्ट बैक स्पेस किया तो इसमें कलर फिल हो गया, ठीक है। तो इसको कंट्रोल डी किया, सिलेक्शन किया। अगर इसी चीज़ को सेलेक्ट करके हमको डिलीट करना है या कलर फिल करना है या इसको हटकट करना है तो इस टूल का भी यूज कर सकते हैं। जैसे आल्ट बैक स्पेस से कलर फिल हो गया, कंट्रोल जे अंडू हो गया, ठीक है। अब इसको मैं डिलीट करना है इसी में, तो देखिए डिलीट से इसका हट गया, ओके हो गया ना। तो इसको कंट्रोल डी कर दो, इस टूल का यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए मैं इसको इतना सिलेक्शन कर लिया, ठीक है। अब इसमें और सिलेक्शन नहीं जोड़ सकता, इसमें और सिलेक्शन मैं ऐड नहीं कर सकता। अभी अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ से मैंने इसको किया। अब यहाँ पे देखिए ऐड करने के लिए ऐड सिलेक्शन टूल हो रहा है, ये दिखा रहा है जो ऐड टू सिलेक्शन, इसको क्लिक कर दीजिए। अब इसमें आप तमाम ऐड कर सकते हैं, जो जी करे आपको ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अब इसमें से कुछ ऐड को डिलीट करना है या कुछ एक्स्ट्रा हो गया तो इसको डिलीट करना है, तो आप इसका यूज करें, इस टूल का यूज करके यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ओके। आल्ट से भी डिलीट कर सकते हैं, इसकी शॉर्ट की होती है आल्ट। देखिए मैं आल्ट प्रेस किया, अब इसको डिलीट कर सकता हूँ बिना कुछ किए। अब इसमें ऐड भी कर सकता हूँ, अब यहाँ पे इस टूल का यूज क्या करते हैं कि इस पे option insert with selection. Insert with मतलब अब जिस एरिया में जितना सिलेक्शन करेंगे उतना तो रहेगा, बाकी सब हट जाएगा, डिलीट हो जाएगा। देखिए मैं बताता हूँ आपको, मैंने इसको इतना सिलेक्शन किया, देख रहे हैं, बाकी सब डिलीट हो गया, जितना सिलेक्शन किया वो सारी एरिया रह गई। ठीक है, तो आप इस टूल का इस इसमें यूज करते हैं। अब मूव टूल का यूज क्यों करते हैं वो मैं बता देता हूँ आपको। जी मैंने आल्ट बैक स्पेस किया, ये क्यों नहीं लिया, यहाँ पे सिलेक्शन नहीं था लेयर। मूव टूल का मतलब किसी चीज़ को इधर उधर करने के लिए मूव टूल का सिलेक्शन होता है, अरे शॉर्ट की होता है वी, तो यहाँ पे we press कर लीजिए, यहाँ से या तो इसको क्लिक कर लीजिए। मूव टूल मतलब इसको कहीं भी मूव करा सकते हैं आप एनीवेयर। ओके, ये है मूव टूल। आइए आपको नेक्स्ट लेकर चलते हैं, कंट्रोल डी। अब ये ये टूल सब ये यूज करके देख लीजिएगा आप, वैसे ही शॉर्ट की भी है, वही सब कुछ है, यूज कर लीजिएगा। अब लॉशो टूल, पॉलीगन टूल या मैग्नेटिक टूल, इस टूल का यूज क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, लॉशो टूल से मतलब कोई डायरेक्ट सिलेक्शन करना है आपको। लॉशो टूल मैं देखिए आपको बता देता हूँ। अगर हाँ, जैसे आप देख रहे हैं ये मैं कुछ पिक्चर्स पैक करा लेता हूँ तो जिसमें आपको बखूबी से मालूम चलेगा। जैसे कि ये मेरी पिक है, ठीक है, ये मेरा पिक है, मैं इसको सिलेक्शन करा तो सिलेक्शन करा लिया। ओके, लाफो टूल का यूज कहाँ करते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखिए लासो टूल अब एक बार क्लिक कर देंगे तो लासो टूल मतलब ये चिपकते हुए उस कलर को पकड़ते हुए निकल जाएगा। देखिए मैं इसको कर रहा हूँ, क्लिक किया, यहाँ देख रहे हैं विदाउट क्लिक के ये उस चीज को पकड़ते हुए चला गया। अगर बाद में इधर उधर हो गया, गलती से हो गया, तो आप इसको बैक नहीं कर पा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे आप बैक स्पेस करेंगे तो वो एक एक स्टेप बैक होता चला जाएगा। अब इसको ला के यहाँ पे मिला दिए, सिलेक्शन हो गया। इसको कंट्रोल जेड कंट्रोल जे कर दिए। ठीक है, ये लासो टूल का यूज होता है।
यहाँ पे रेस्टराइज कर लेंगे। अब पॉलीगन लासो टूल का क्या यूज होता है इसमें भी देख लीजिए। पॉलीगन लासो टूल मतलब पॉलीगन, पॉलीगन अगर होता क्या है, देखिए अगर आपको ये सीधा सीधा देगा, यहाँ पे क्लिक किया मैं, अब एक यहाँ पे क्लिक कर लिया, यहाँ पे क्लिक कर लिया, एक पॉलीगन ये सीधा काम करता है, यहाँ पे लगा मिला दी इसको। इसमें कोई कलर भी फिल कर सकते हैं आप, ओके, या कंट्रोल जेड करके कंट्रोल डी का कुछ कटिंग भी कर सकते हैं, आपको जो करना हो कर सकते हैं। कंट्रोल डी करेंगे सिलेक्शन हटाएंगे। अब इसका lasso, magnetic lasso tool, okay, magnetic lasso tool का यूज क्या होता है, ये बहुत बेहतरीन चीज़ है, आपको ढंग से चलाना ये चीज़। मैग्नेटिक लासो टूल क्या होता है, कलर पिक करते हुए एकदम पूरा एकदम मतलब आपको वो नहीं करना पड़ेगा, पूरा पकड़ते हुए चला जाएगा। देखिए अब मैंने क्लिक किया, एक बार क्लिक किया, अब यहाँ से इसको धीरे धीरे चलाता चला जाऊंगा। ये मैग्नेटिक टूल का काम है। देखिए थोड़ा बहुत डिफॉल्ट होता था, बैक स्पेस करिए, इधर आइए, थोड़ा बहुत आपको कहीं मैनुअल भी करना होता है। क्यों वो नहीं ले रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे कलर इसका चेंज है, ये कलर वाइज लेता है मैग्नेटिक टूल, देख रहे हैं यहाँ से भाग रहा है। आप कर लीजिए अपना ढंग से मिला दिए, कंट्रोल जे से कॉपी होता है, ठीक है। देखिए कितना बेहतरीन कटिंग हुआ है, जितना दूर हुआ है, ठीक। मैजिक टूल आपको बताता हूँ, ऑब्जेक्ट सिलेक्शन, इसमें ज़्यादातर यूज करते हैं मैजिक टूल। मैजिक टूल का यूज़ क्या करता है, वैसे कोई मान लीजिए पार्टिकुलर दो कलर है, ब्लैक एंड वाइट, या कोई भी कलर हाईलाइट्स है, तो उसको आप सिलेक्शन कर सकते हैं मैजिक टूल के थ्रू। तो मैं इसमें रेड क्लिक करता हूँ, रेड को सिलेक्शन करता हूँ मैजिक टूल से। देखिए मैजिक टूल से ये मैजिक टूल का ये काम होता है, कलर वाइज पिक करके अपना सिलेक्शन हो जाएगा। कंट्रोल जेड कर सकते हो आप, देख लो। तो अभी फिलहाल हम बैक चलते हैं और कुछ आपको ग्राफिक बना के दिखाते हैं इस टूल का यूज़ करके। क्या बोलते हैं, रेक्टेंगल टूल, मैश टूल का यूज़ करके मैं आपको कुछ ग्राफिक्स बनाता हूँ। जैसे काम क्या होता है, देखिए यहाँ पे आप एम प्रेस किए, ओके, शॉर्ट किए मैं, तो आप इसको ऐसे यहाँ से ऐसे कर लीजिए, न्यू लेयर ले लीजिए, आल्ट बैक स्पेस किए, कंट्रोल डी कर लीजिए। अब इसमें कुछ डिजाइन्स बना लीजिए, जैसे कि आप यहाँ पे जाइए, इसको करिए और यहाँ से शिफ्ट के साथ क्लिक करिए, ओके। अब इसको डिलीट कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। अब इसको एक न्यू लेयर लीजिए, अब इसमें एक कलर फिल कर लीजिए, कंट्रोल डी, कंट्रोल टी से इसको सेल ट्रांसफॉर्म करते हैं, कंट्रोल टी से क्या करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं। एंटर करिए, we press करिए, ठीक है, कितना अच्छी डिजाइन मैंने तैयार करके रख दिया आपके सामने, दोनों अलग अलग लेयर पे। ओके, इस पे जाएंगे, जब कंट्रोल प्रेस करके इस पे क्लिक करेंगे तो उसका सिलेक्शन एरिया बन जाता है। इस पे आप जाके उसको डिलीट कर दीजिए, कंट्रोल डी, और इसको क्या करिए, थोड़ा सा डाउन कर दीजिए, थोड़ा सा, ठीक। इस तरह की आप ग्राफिक तमाम तरह की बना सकते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, और आपको बताया जाएगा इस तमाम टूल्स का यूज करके। Okay, thanks for watching video, thank you.